किसान भायू आज की वीडियो में आपको बताने वाले हैं सिमला मिर्च की उन्नत खेती की संपूर जानकारी केप्सिकम फार्मिंग यानि आपको इस वीडियो पर प्लांटी संस लेके हारवेस्टिंग तक यानि A to Z knowledge मिलने वाला है तो मैं आपको एक ही word कहूंगा कि इस वीडियो को आप लाश्ट तक जरूर देखना यदि आप बांकाई सिमला मिर्च की उन्नत खेती करना चाहते हैं या फिर knowledge लेना चाहते हैं इसमें हम एक टॉपक को क्लियर करने वाले हैं एक फंगास कितने प्रकार के रोग आते हैं डिजीज आते हैं कितने प्रकार की फार्टिगेशन करनी चाहिए और आप अच्छा खासा मुनाफ़ा भी कमा सकते हैं लेकिन कौन सी प्रकार है हमको सिमला मिर्च की खेती करनी चाहिए इसकी जानकारी के लिए वीडियो को एंड तक देखिए तो चलिए हम अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं देखिए, सबसक्वेले बात करते हैं, यथी आप सिमला मिठी की खेथि करना चाहते हैं, बड़ी मातरर्ण करना चाहते हैं, तो मैं आपको रreckömendate करूँगा, देखिएं, भात करते हैं आप खेथ त्यार करते समАई, आप कुछ नहीं कर आप, एक ट्राली, जै ह। ढ abbiamo compost, आनि सिम्ला मिर्च की खेती करने के लिए अनुकूल मिट्टी आप लगभग सही प्रकार की मिट्टी पर खेती कर सकते हैं सिम्ला मिर्च की काली मिट्टी हो पीली मिट्टी हो बालू मिट्टी हो चिकनी दो मट मट यार और भी अन्य प्रकार की मिट्टी पर आप सिम्ला मिर् प्रेचर बढ़िया माना गया है यदि इस से कम ज्यादा होता है तो हमारी फसल में उपजुत पादन में कमी देखने के लिए मिलती है और मौसब परिबारतन के कारण कई प्रकार के रोग भी आते हैं बात करते हैं खेती कप करना चाहिए बहुत ही वड़िया टॉपक है तो क घर्मियों में ज्यादा मतलब अधिक टेंपरिचर की कारण थोड़ा से उत्पादन उपज में कमी हो जाती है वाट आप जनवारी फरवारी में भी कर सकते हैं लेकिन मैंने जो समय बताया जून जुलाई अगास सितंबर अक्टुबर नॉवंबर महिने पे आप सिमला मिर् या मैं हाइबरेट की वेस्ट बाढ़िया बैराइट हो आपके मिट्टी के हिसाब से आपके इनवार्मेंट के हिसाब से आप उसी का चायन करें और हम लोग ने जो अभी लगा रखिए सेजेंटा की इंदरा बैराइटी है यह बाढ़िया उपाज उत्पादन है इसका एक 250 से 170 ग्राम तक हो जाता है और रूपाई से 55 से 60 दिन में हार वेस्टिंग के लिए हैं इंदरा वेराइटी आपके लिए तैयार हो जाती है तो आपकी एरिया में जो बढ़िया वेराइट हो आप उसी का चैन करें बात करते हैं प्रति एकड़ पौधी की आवस्क्ता यानि तो कितने बीजों की आवस्कता पड़ेगी तो 100 से 120 ग्राम प्रति एकड़ की दर्स हैं हमको बीज लग जाते हैं अब बात करते हैं बीज उपचार देखिए आप नरसरी तैयार करने से पहले कई किसान भाई हैं जो सीधी नरसरी खरीद लेते हैं लेकिन कई किसान भाई है जो बीज मतलब नरसरी तैयार करते हैं तो उनको मैं रेकमेंडेट कर रहा हूं कि बीज उपचार जरूर करें ताकि अच्छी जर्मिनेशन अंकुरा हो अच्छी तरीके से नरसरी उनकी ग्रोई हो तो आप किसी भी फंगी साइट से बीजों को उपचार करने हैं जैसे यू कोपेट खाथ से आप तैयार कर लीजिए और मिट्टी पर संतल क्यारी बना कर भी आप घर पर तैयार कर सकते हैं सिंपल तरीके से बढ़िया नालियां बनाके मेल बनाके पाल बनाके आप घर पर भी वर्मी कंपोस्ट से जैब कंपोस्ट से गोबर की खास से भी आप नरसरी घर पर तयार कर सकते हैं और आप प्रोट्रे पर करना है तो मार्केट से आप कोकोपेट खाद ले आए और प्रोट्रे ले आए लिजी आपकी नरसरी तयार होगे लिए तो हमको plant transfer कर दे जाहिए ध्यान रखना है जहां से आप plantation निकाल रहे हैं और जहां आपको plantation करने हैं का नमी होना बहुत ही ज़रूरी है इसके अलावा बात करते हैं बेसल डोज यानि जब बेड हम तयार करते हैं जब हम खात देते हैं तो उसे हम बेसल डोज कहते हैं तो उस पर हमको क्या करना है देखी जब आप पार या मेड बना रहे हैं या फिर बेड बना रहे हैं तो आपको क्या करना है आपको 4 बोरी ASSP सिंगल सुपर फासपेड जो 3-400 रुपे पर बोरी 50 किलो गराम की मिल जाती है तो आपको 4 बोरी सिंगल सुपर फासपेड प्लस आपको 2 बोरी ANP के 12-16 को इनको मिक्स करके बेड़ों की अंदर दीजिए यह आंतर खाद है लीजिए आपकी बेड तयार होगी अब बात करतें बेड से बेड की दूरी बेड की उंचाई और बेड की चोणाई बेड से बेड की हमको दूरी रखनी है धाई फिट जी हां दोस्तो बेड से बेड की दूरी धाई फिट बेड की उंचाई 8-10 इंच और बेड की चोणाई हमको 3 फिट रखनी है तो जो मैंने आपको distance बताया है बेट का यदि आप इतना रखेंगे तो आने जाने में आशानी होगी और भी fatigation में भी आसानी होगी बात करते हैं drip irrigation तो अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग drip का price है कहीं 50% subsidy में रहे तो कहीं 80% लेकिन drip irrigation की बात करें तो आप 16 mm ही इस्तमाल करें बढ़िया है vegetable के लिए मिर्च के लिए तो आप 16 mm ही बढ़िया रहेगी mulching paper देखिए मार्केट में तो 18, 20, 25, 30, 50 micron का paper आता है लेकिन जो आपको लगाना है 25 micron का paper लगाना है आपको similar मिर्च की खेती यदि आप mulching paper से कर रहे हैं तो बढ़िया आपको 25 micron का जो mulching paper है बढ़िया रहेगा अब बात करते हैं plantation देखिए जब आप plantation करेंगे उससे पहले का काम होता है hole करना मतलब mulching paper में बैड में hole करना तो जिख जिख ही hole आपको करना है ध्यान रखना है plantation से पहले खेत में नमी होना चाहिए और एक देन पहले आप पानी चला लेजिए या drops छोड़ देजी यानि नमी होना चाहिए बहुत ही जरूरी है इसके अलावा बात करते हैं पौधे से पौधे की दोरी plantation plant to plant distance एक से डेल फेट आपको पौधे से पौधे की दोरी रखनी चाहिए जगजग ही आपको plantation करनी है और पौधे से पौधे की दोरी एक से डेल फेट रखनी है ज़्याद आपको नहीं रखनी है बात करते हैं ड्रंचिंग के बारे में जैसे ह फसल मतल्राब रोपाई हो जूकी है प्लांटेसपल मतले द्र्णचर करने है इसकी जाले ब्राइब है पकड़ लेते को और अच्छा ग्रोइंग वतपादन हो तो आपको थो आपको फस्त ड्रेंश हयरो फाइब दूसरे दिन आपको घ्वलांजील खाद लेना 500 लीटर पानी पार 150-100 मिली के हिसाब से आपको जड़ों के पास प्रती एकर की दर से जड़ों के पास पिला देना है इसके अलावा जैसे ही प्लांटेशन से छटवे दिन का हमाई रोपाई होती है यानि रोपाई से छटवे दिन हमको second drenching करनी है तो आपको second drenching में 1 kg आप NPK 12-100-0 लेना है और आपको 500 ml liquid जीहां दोस्तो liquid humic acid लेना है ध्यान रख रहा है, 1 kg आप second drenching में HPK 12-100-0 खलंसील खात को लेना है और 500 ml आपको liquid humic acid लेना है इनको mix करना है आपको और 50-100 मिली के हसाब से आपको सभी जड़ों के पास पौधाँ के जड़ों के पास आपको पिला देना है सेकंड ड्रिंचिंग कर देना है इसके अलावा थर्ड ड्रिंचिंग रोपाई से 8 के 10 दिन में रोपाई से फसल होती है मिर्चगी तो हमको क्या करना है सत्रा चाबाल जीरो जीरो एनपी के घुरंसील खाद लेनी हमको तीन किलोग्राम इसके अलावा हमको जैब बैक्टिरिया लेना है दो किलोग्राम इनको मिक्स करना है पांच सु लीटर पानी पार और हमको पचास से लेके सो मिली के हिसाब से जणों के पास पिला देना है प्रती एकल की दर्से तो वड़िया है तीन ड्रेंचिंग से ज़्यादा ड्रेंचिंग ना करें यदि आपका बज़ाठ है तो कोई बात नहीं लेकिन कम से कम तीन ड्रेंचिंग तो करना ही जरूरी है ड्रंचिंग का मतला भी होता है कि बिलकुल लिमेट में कम मात्रा पर दबाईयों को और खादों को जणों की पास देना ड्रंचिंग कहलाता है तो बात करते हैं फंगस जी हां दोस्तों फंगस का सबसे बड़ा अटेक होता है हमाई फसल पर शुरुआती अबस्ता से ही तो जैसे डंपिंग ओप है इसके अलाबा वक आई रोट है फ्रूट रोट है एंथरा के नौसस है पाउडरी मिल ड्यूड डाउनी मिल ड्यूड इसके अलाबा स्पोर्ट्स और भी तरह तरह की फंगस आती हैं उनको आप 10-10 दिन 15-15 दिन के अंतरा पर या फिर 20-20 दिन के अंतर पर इस्प्रे कर सकते हैं जैसे हाई फशल 15-20 दिन 25 दिन के होती तो फंगस का टैक आने लगता है तो बायर कंपनी की एंटरा कौर्ट फंगी साइट आती है इसको आपको 150 ml त्रिति एकड घर्ड की दर्शे स्प्रे करना चाहिए इसके अलाबा 20 दिन बाद फोली कोर फंगी साइट आती है बायर कमपनी की इसको भी हमको 200 ml प्रती एकर की दर्से स्प्रे करना चाहिए सेजंटा कमपनी की स्कोर फंगी साइट आती है इसको हमको 100 ml प्रती एकर की दर्से स्प्रे करना चाहिए सेजेंटा कंपनी की बिलू को पर फंगी साइट आती है 400 ग्राम की दर्सें इस्प्रे करना चाहिए प्रती एका इसके अलाब ट्राइको डर्मा भी फंगी साइट आती है और भी बायो फंगी साइट का भी आप इस्प्रे कर सकते हैं हमाई फसल पर पाउडरी मिल्डिव, बिलास्ट, जोलस्ट, फ्रूट, रोड भी औरी तरह तरह की फंगी साइट आती है आप हमसे चैनल पर पहले इससे जुड़े हैं तो आपको नोलिच होगा इसके अलाब आपकी फसल पर कौन से फंगस हैं तो आप कमेंट में लखे हैं तो रिपलाई भी तो रांत मिल जाएगा अब बात करते हैं इंसेक्टिसाड यानि की तरह तरह की इल्लिए हमाई फसल में मतलब सेमिलामेट्स की फसल पर आती हैं फल आने के समय और भी जादा बड़ी मात्रा में आती हैं तो इल्लियों की कंट्रॉल करने के लिए जैसे लाल काली भुरी साइपरकार की इल्लिया होती है तो उनके कंट्रॉल करने के लिए हमको क्या इस्प्रे करना चाहिए इसके अलाब आदावा इंडिया कंप्री की बाराजाइट इंसेक्टिसाइड आती है इसके भी रेजल्ट अच्छे हैं बाराजाइड को आप मेक्जिमम 200 एमेल पर तीयकर की दर से स्प्रे कर सकते हैं कुई नलफोस को भी आप 25 एमेल 15 लीटर पानी पानी पार्च वकाव क कर सकते हैं इसके अलाबा और भी इंसेक्टिसाइड आती है सेजेंटा की कराटे इंसेक्टिसाइड है सेजेंटा की अलिका इंसेक्टिसाइड है और भी तरह तरह की इंसेक्टिसाइड आती है तो आप स्प्रे कर सकते हैं इसके अलाबा टाटा रैली इसका इंडोक्सकार वी इंसेक्टिसाइड आती उसको भी आप इस प्रे कर सकते हैं यह दबाइए जो इल्लियों को कंट्रॉल करते हैं बहुत ही बढ़िया रेजल्ट रहता है बीस दिनों तक इल्लियों को कंट्रॉल करके रखता है अब बात का थे टॉनिक के बारे में देखिए फलफूर ड्रॉप भी होते हैं फलफूर जड़ते हैं और फलफूर कमाते हैं तीन चार कारण होते हैं तो यह हो था क्यों मौसम की फेर बदली के कारण यानि मौसम परिबारतन के कारण फलफूर ड्रॉप होते हैं कमाते हैं तो इसके लिए आपको क्या करना है ना क को कंपनी की सागरी का को इन 5-6 को आप 15-15 दिन के अंतराल पर छलकाप करेंगे तो आपकी फसल पर अच्छी बड़ी मात्रा में फूल आएंगे फसल भी ग्रोइंग अच्छी तरीके से होगी 300 ml किसी को भी इनका सेम डोज है 300 ml पर तीकल की दर से छलकाप करना चाहिए अब ब प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर को स्प्रे आप कर सकते हैं बात करते हैं सकिंग पेस्ट कंटॉल यानि रस्चूसक कीटों को कंटॉल हम कैसे कर सकते हैं और बड़ी मात्रा पर रस्चूसक कीट आते हैं और लीप करल भी मतलब जो बीमारी होती बायरास होता है वो करने के लिए कंट्रूर्ड करने की लिए डाय अग्रिबसांस की डैलिगेट इंसेक्टि साइट को इस क्षीड कर सकते हैं और कमपनी का पॉलஇंसेक्टि साइट को आप इस परी करेंगे तो रस चूसने वाले कीटों को आप आसानी से कंट्रोल कर सकते हैं बात करते हैं फर्टी लाइजर सेडियूल के बारे में तो किरपिया ध्यान दीजिएगा और ध्यान से सुनिएगा क्योंकि सबसे एहम टॉपिक सबसे इंपोटेंट टॉपिक अब चालू होने वाला है यानि फर्टी लाइजर सेडियूल के बारे में पूरा सेडियूल आपको बताने वाला हूँ तो किसान भायो किरपिया ध्यान दीजिए और वीडियो थोड़ा लंबी हो जाएगी लेकर नौलिज काफी सटीक है शंपून है इसलिए वीडियो लंबी हो सकती है जैसे ही रोपाई से बारे में दिन फाटिगेसन स्टार्ट करते हैं ड्रिफ पर तो ड्रिफ की खाद बता रहा है जैसे हमाई फ़सल बारवे दिन की होती है तो आपको दो किलोगराम एन पी के 99 गुलंसील खाद लेना है और 100 ग्राम आप गन्ने का गोड लेना है इनको आप ड्रिफ पर छोड़ना है गोल कर इसके अलाब जैसे ही रोपाई से 16 दिन की हमाई फ़सल होती है तो हमको घुलंसील खाद 17,44,03 किलोगराम लेना है और 500 ml हुमिक एसिड लेना है ड्रिफ पर छोड़ देना है जैसे ही हमारी फ़सल 20 दिन की होती है तो 12,61,04 किलोगराम लेना है और 2 किलोगराम हमको सल पर एक तुखाद लेना है बीस विदेन रोपाई से छोड़ देना है प्रतियकल की दार से जैसे हमाई फ़सल रूपाई से 30 दिन की होती है तो हमको 0, 524, 3 kg, 1 kg बोरॉन एक तखाद को लेना है और ड्रेपर छोड़ देना है जैसे हमाई रूपाई से 40 दिन की हमाई समिला मिड़्िस की फ़सल होती है तो चार किलोग्राम केमेक्स सुपर छोड़ देना है जैब बैक्टीरिया है इसके अलाव रोपाई से पचास विदिन तेरा चालिस तेरा गुलान सील खाद चार किलोग्राम सुक्ष पोसक तत्व एक तखाद हमको पांच किलोग्राम ड्रेप पर छोड़ना है रोपाई से जैसे हमाई फचास सार दिन की होती है तो जीरो बावन चौटेस चार किलोग्राम प्लस तीन किलोग्राम जिंक एक तखाद को लेना है और छोड़ देना है जैसे हमाई फचास रोपाई से सतर दिन की होती है तो हमको जीरो जीरो पचास घुलन चील खाद को चार किलोग्राम लेना है और पांच किलोग्राम सुक्ष पोसकता है तो एक तखाद को लेना है और छोड़ देना है जैसे हमाई फसाल 80 दिन की होती है रोपा इसे तो हमको 1919 गुलंजील खाद 2 किलोगराम 1260 गुलंजील खाद 2 किलोगराम हिमक एसेड 1 किलोगराम लेना है और हमको छोड़ देना है ड्रिप पर तो यदि आप खाद को देंगे अब किसान भाई कहेंगे यह तो जादा लंबी खाद हो गई हम तो इतनी खाद नहीं दे सकती है तो आप जब 10-10 दिन के अंतर पर नहीं दे सकते हैं तो एक महीने के अंतर पर दे क्योंकि क्या है कि जो आप मॉडर्ण में खेती करना चाहते हैं या फिर ड्रिफपर कर रहे हैं तो हमारे के सामपा यह दूसरे दिन मतलब खाद छोड़ते हैं बट आप जो मैंने सेडूर बता है इस सही है इसके अकॉर्डेंग और आपका बजट नहों तो कम कर दें इसको आधा कर दें मैंने आपको 80 दिन तक बता दिया जैसे हमाई फसल 80-90 दिन की होती है तो आपको एक साइकल बना लेनी है और खादों को देते रहना है आपको 10-10 दिन के अंतराल पर 4-5 kg इन खादों को देना है जो मैं बता रहा हूँ 12-60-0-0-50-0-54-7-4-0 इनकी साइकल बना लेनी है और 10-10 दिन के अंतराल पर यानि एक दिन आपको 12-60-0-4-5 kg लेना है फिर 10 दिन बाद 00-50 और फिर 10 दिन बाद 00-54-10 दिन बाद 70-44 इनसी आपको साइकल बना लेनी है घुलन सी लखात को देते रहना है अगर आप ऐसे फर्टेगेशन करेंगे तो आपकी फसल अच्छे तरीक से ग्रोइंग उपाज उत्पादन होगा अब बात करते हैं बारस के बारे में तो बारस की रासा ने कोई भी दवाई नहीं बनी है यह दवाई है जो मैं आपको यूट्यूब में नहीं बता सकता हूं लेकिन क्या करना है आपको कि जो बारस ना आए तो सबसे पहले तो रस चूसने वाले कीट का काम रहता है बारस को फैलाने का तो उसके लिए बारस ही ना आए तो आप क्या करें कि रस चूसने वाले कीटों क आटेक ना आने दें तो समय समय पर रस चूसने वाले कीटों को सफेद मख्षी का आटेक ना हो पाए तो यह ऐसे करेंगे और भी आप गौमूत्र को नीम की पत्ती जो नीम ओयल है इनका इस पर करेंगे मठा का इस पर करेंगे तो आपकी फजल पर जो बारा से नहीं आएगा तो याद राखना नेम की पत्ती का रस निकाल के या फिर उसको मठके पर रखकर उसको आप कुछ दिन बाद में बता दूंगा कि बारस की वट आप नीम ओयल स्प्रेक करें बहुत ही बाढ़िया है बात करते हैं सिमला मिर्च का रेट आपको 15 25 35 35 रुपे की आसपास रेट मिल जाता है उत्पादन 40-50 टन प्रती एकाल की दर्श से इसका उत्पादन होता है फसल तयार 55-60 दिनों में आपकी हार्वेस्टिंग के लिए फसल दोडाई के लिए तयार हो जाती है सतर दिन भी लग सकते हैं अगर आप मैंने बताए डृंचिंग करेंगे तो आपको फा सेवला मेर्च की बंधाई कई मतलब कई लोग मतलब फूल आने की स्टेज पर करती हैं लेकर आपको बंस के तुकड़ों की भी आ सकता पड़ती है जिसे हवा में हमारा पौधान मतलब छोके ना तो आपको 14-15 बंस के तुकड़े लग जाते हैं बंधाई के लिए आप रस् तो आपको 40-50,000 रुपे जो और साल चलेगी तो फर्स्ट साल लगा रहें तो आपको ड्रेप का खर्च तो आएगा ही आएगा जो ताई का तो हमेशा आएगा जब भी आप लगा हुई बैट प्रिपरेशन का भी खर्च आएगा तो आपको मैं कह सकता हूं कि एक एकल का ज तो ध्यान रखना है आपको एक एकड़ अगर खर्च कर रहे हैं तो आपको ड्रिप का खर्च पड़ेगा मतलब सेकंड दूसरे साल से आप बास के तो बच जाएगी और आपकी ड्रिप बच जाएगी तो नेक्स्ट यह आपको कोशियां से ज्यादा कोश्ट नहीं पड़े आपको हर साल लगाना पड़ेगा वर्ट जो आपको मैं बता दाओं ड्रिप एरिगेशन है यह आप एक साल याली जी अच्छी वाली मार्केट्स हैं और आप 8-10 साल का अच्छा एबरेज रहता है तो मैं कह सकता हूं कि आपको 4 लाख रुपे 5 लाख रुपे आप यह गड पर कमा सकते हैं और पूरा खर्च काटके आप 1 साल पर 3 लाख रुपे ठाइट से 3 लाख रुपे एक साल में कमा सकते हैं तो दोस्तों आज की वीडियो में हमने आपको बताया सेमला मिर्च की उन्नत खेती की संपूर्ण जानकार यानि आपको कितना खर्च हो जाएगा आपको खर्च लगता है अगर अच्छे से आप करेंगे खेती तो दोस्तों च्छोटे मोटे खर्च तो आपको लगे रहाएंगे जैसे हर्वैषी त gourekरना फाल की तदा घर जाहिए आपको क्या वे एनिफेट होगा कब क्यांसी खेती करना चाहिए नरसारी क्यांसी तयार करनी चाहिए कितने दिर में तयार हो जाती है सब कुछ आपको एटू जैड जानकारी बताए वीडियो पसंदा तो लाइक करें मिलते हैं से और भी इंट्रेशन टॉपिक के साथ है तब